नाईयों की पुस्तक अध्याय दो इस्राइलियों का बिगड़ना और उसका दंडब होगना और फिर पश्चाताप करके छुटकारा पाना और यहोवा का दूद गिलगाल से बोकिम को जाकर कहने लगा कि मैंने तुमको मिस्र से ले आकर इस देश में पहुँचाया है जिसके विशे में मैंने तुम्हारे पुरुखाओं से शपत खाई थी और मैंने कहा था कि जो वाचा मैंने तुमसे बांधी है उसे मैं कभी न तुड़ूँगा इसलिए तुम इस देश के निवासियों से वाचा न बांधना तुम उनकी वेदियों को ढ़ा देना परंतु तुमने मेरी बात नहीं माने तुमने ऐसा क्यों किया है इसलिए मैं कहता हूँ कि मैं उन लोगों को तुम्हारे सामने से न निकालूँगा और वे तुम्हारे पांजर में काटे और उनके देवता तुम्हारे लिए फंदे ठहरेंगे जब यहोवा के दूत ने सारे इस्राइलियों से ये बाते कही तब वे लोग चिला चिला कर रोने लगे और उन्होंने उस थान का नाम बोकिम रखा और वहां उन्होंने यहोवा के लिए बली चड़ाया जब यहोशु ने लोगों को बिदा किया था तब इस्राइलियों लोग देश को अपने अधिकार में कर लेने के लिए अपने अपने निजभाग पर गए और यहोशु के जीवन भर और उन वृद्ध लोगों के जीवन भर जो यहोशु के मरने के बाद जीवित रहे और द सेवा करते रहे निदान यहोवा का दास नून का पुत्र यहोशु 110 वर्ष का होकर मर गया और उसको तिम्न थेरेस में जो एप्रेम के पहाडी देश के गाश नाम पहाड की उत्तर अलंग पर है उसी के भाग में मिट्टी दी गई और उस पिढ़ी के सब लोग भी अपने लोग न तो यहोवा को जानते थे और न उस काम को जो उसने इस्राइल के लिए किया था इसलिए इस्राइली वह करने लगे जो यहोवा के दुरुष्टी में बुरा है और बाल नाम देवताओं की उपासना करने लगे वे अपने पुर्वजों के परमिश्वर यहोवा को जो उन्हें मिस्र देश से निकाल लाया था त्याक कर पराये देवताओं अर्थात आसपास के लोगों के देवताओं की उपासना करने लगे। और उन्हें दंडवत किया और यहोवा को रीस दिलाई। वे यहोवा को त्याक करके बाल देवताओं और अश्तोरेद देवियों की उपासना करने लगे। और वे फिर अपने शत्रों के सामने ठहर न सके। जहां कही वे बाहर जाते वहां यहोवा का हाथ उनकी बुराय में लगा रहता था। जैसे यहोवा ने उनसे कहा था बरन यहोवा ने शपत भी खाई थी। इस प्रकार वे बड़े संकट में पड़ गे। तो भी यहोवा उनकी लिए न्याई धारता था जो उन्हें लूटने वाले के हाथ से छुडाते थे। परन्तु वे अपने न्याईयों की भी नहीं मानते थे। परन वेभिचारीन की नाई पराय देवताओं के पीछे चलते और उन्हें दंडवत करते थे। उनके पुरुवाज जो की आज्याई मानते थे। उनकी उस लीक को उन्होंने शिग्र ही छोड़ दिया और उनकी अनुसार न किया। और जब जब यहोवा उनकी लिए न्याई को ठाराता था, तब तब वह उस न्याई के संग रहकर उसके जीवन भर उन्हें शत्रुवाज के हाथ से चुडाता थ क्योंकि यहोवा उनका कराहना जो अंधेर और उपद्रव करने वालों के कारण होता था, सुनकर दुखी था, परंतु जब न्याई मर जाता, तब वह फिर पराये देवताओं के पीछे चल कर उनकी उपासना करते और उन्हें दंडवत करके अपने पुर्खाओं से अधीक बिगड जाते थे, और अपने बुरे कामों और हटिली चाल को नहीं छोड़ते थे, इसलिए यहोवा का कोप इसरायल पर भड़क उठा, और उसने कहा इस जाती ने उस वाचा को जो मैंने उनके पुरोजों से बांधी थी तोड़ दिया, और मेरी बात नहीं मानी, इस यहोशु मरते समय छोड़ गया है, उनमें से मैं अब किसी को उनके सामने से न निकालूँगा, जिससे उनके द्वारा मैं इसरायलियों की परिक्षा करू, कि जैसे उनके पुरोज मेरे मारग पर चलते थे, वैसे ही ये भी चलेंगे की नहीं, इसलिए यहोवा ने उन जात हाथ में भी उनको न सवपाथा